हेलो गाइस, स्वागत है आप सभी का हमारे Vk special YouTube channel पे। और आज की इस वीडियो पर मैं आपको बताऊंगा PhonePe application की न्यू अपडेट के बारे में। तो PhonePe application में एक Aadhar upi वाला Option आ चुका है। पहले आप लोग क्या करते थे, PhonePe application को स्टार्ट करने के लिए आप भीम एप्लीकेशन में जाते थे और अपना Aadhar upi बनाते थे। उसके बाद PhonePe application में आपका बैंक अकाउंट ऐड होता था। लेकिन इधर पर बहुत ज़्यादा लोग ये बोल रहे हैं कि Aadhar कार्ड वाला Option है वो PhonePe application में आ चुका है डायरेक्ट ही, अब भीम एप्लीकेशन में नहीं जाना पड़ेगा, डायरेक्ट ही PhonePe application से ही Aadhar upi बन जाता है। तो आज की इस वीडियो पर हम बात करने वाले हैं ये Option आपको कहाँ पर देखने के लिए मिलेगा। आज की इस वीडियो को आप आखिरी तक देखना। अगर आप इस चैनल में पहली बार आओ, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा देना। तो चलो आज की इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो सबसे पहले आपको क्या करना है, आपको PhonePe application को ओपन करना है। अगर आपके पास PhonePe application नहीं है तो मैं आपको लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, आप उधर से PhonePe application को डाउनलोड कर सकते हो। और PhonePe application को फिर आपको ओपन करना है और जैसे आप ओपन करोगे आपको इधर पर अपना PhonePe application में नंबर डाल देना है। तो चलो हम इधर पर अपने नंबर को इंटर कर देते हैं आपके सामने। तो आपको इधर पर नंबर इंटर करना है और प्रोसेस वाले Option में आपको क्लिक करना है। आपके मोबाइल नंबर पर एक ओटीपी सेंड किया जाएगा। अगर पासवर्ड मांगता है तो आपको Aadhar लॉगिन Option वाले Option में क्लिक करना है और जैसे आप क्लिक करोगे लॉगिन विद ओटीपी पर आपको क्लिक कर देना है। जैसे आप क्लिक करोगे आपके मोबाइल नंबर पर एक ओटीपी आएगा और PhonePe application में आपका जो है अकाउंट बन जाएगा इस तरह से, जैसा कि आप देख सकते हो। तो इधर पर आपको परमिशन वगैरह अलाउ कर देना और जैसा कि आप देख पाओगे जो आपका अकाउंट है PhonePe application में बन चुका है। तो आप बात कर लेते हैं PhonePe application में आपको Aadhar upi वाला Option कहाँ पर देखने के लिए मिलेगा। तो गाइस अभी जो यूट्यूब पर ऐसी बहुत ज़्यादा वीडियो डल चुकी है जहाँ पर ये बताया गया कि PhonePe application में Aadhar upi वाला Option आ चुका है। पहले आपको क्या करना था, पहले आप लोग जाते थे भीम एप्लीकेशन में और भीम एप्लीकेशन से आप Aadhar upi बनाते थे, उसके बाद आप PhonePe Google pay चला लेते थे। लेकिन यूट्यूब पर ऐसी बहुत ज़्यादा वीडियो जहां पर ये बोला गया है कि आप PhonePe application में ही Aadhar upi बना सकते हो, अब आपको भीम एप्लीकेशन में नहीं जाना पड़ेगा। तो हम वही चीज़ देखने वाले हैं, ये Option आपको देखने के लिए मिलता है या नहीं मिलता है। तो सबसे पहले इधर पर क्या करते हैं हम, इधर पर प्रोफाइल वाले Option में आपको जाना है और प्रोफाइल वाले Option में जाने के बाद आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस वगैरह आ जाएगा, जैसा कि आप देख सकते हो। तो आपको इधर पर एक Option मिलेगा ऐड बैंक अकाउंट का, आपको क्लिक करना है और जैसे आप क्लिक करोगे तो आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस आएगा। उसके बाद आपको अपने बैंक को सिलेक्ट कर लेना है, जो भी बैंक आपको ऐड करना है। तो चलो हम इधर पर सिलेक्ट कर लेते हैं और हम देख लेते हैं Aadhar upi वाला Option आया है या नहीं आया है।
तो गाइस इधर पर हमने अपने बैंक अकाउंट को सेलेक्ट कर लिया है और बैंक अकाउंट जैसे मैंने सेलेक्ट किया तो इधर पर क्या मांग रहा है, इधर पर आप देख सकते हो, इधर पर मांग रहा है, इधर पर एटीएम कार्ड के नंबर मांग रहा है। तो जैसा कि आप देख पाओगे एटीएम कार्ड के लास्ट डिजिट के छः अंक मांग रहा है और एक्सपायरी डेट मांग रहा है। तो जैसा कि आप देखोगे बहुत ज़्यादा लोगों ने वीडियो बनाई है कि PhonePe application में जो है आधार UPI वाला Option आ चुका है, लेकिन मैं आपको बता दूं इधर पर PhonePe application में आधार UPI वाला Option अभी कहीं पर भी नहीं आया। जैसा कि आप देख सकते हो PhonePe application में नहीं आया है। आपको अगर आधार UPI बनाना है तो आप डायरेक्टली भीम एप्लीकेशन में जा सकते हो और भीम एप्लीकेशन से आप आधार UPI बना सकते हो। तो मैंने आपको लाइव प्रूफ के साथ करके बता दिया। जैसा कि आप देख सकते हो PhonePe application में जो है आधार UPI वाला Option नहीं आया है। अगर आपको बनाना है तो आपको भीम एप्लीकेशन से आप बना सकते हो। तो देखो यार आज की वीडियो इतनी, अगर जैसे मैं इधर पर PhonePe application में आधार UPI वाला Option आएगा तो मैं आपको बता दूंगा। तो इसके लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके रखना, जैसे आता है Option तो मैं आपको बताऊंगा हंड्रेड परसेंट। तो आज की वीडियो इतनी, अगर वीडियो पसंद आई तो इस वीडियो को लाइक करना, चैनल पर पहली बार आओ चैनल को सब्सक्राइब करना। Thanks for watching, bye bye.
Hold me close till I get up. Time is barely on us.